कहीं खो न जाए जड़ी बूटी का रहस्य, इसलिए देखिए जड़ी बूटी।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं कि आप अच्छे होंगे। आइए आज हम एक बहुत बढ़िया जड़ी बूटी आपको दिखा रहे हैं, पहचान करा रहे हैं, क्योंकि आजकल हमारे जो भाई बहन हैं उनको आंखों से दिखाई देना बहुत कम हो रहा है। बहुत सारे मर्ज आंखों के मोटे मोटे चश्मे चढ़ने शुरू हो गए। हम बुजुर्गों को क्या कहें, बच्चों के आजकल चश्मे चढ़ रहे हैं। तो उसके लिए क्या उपाय है कि बच्चों के चश्मे या बुजुर्ग के चश्मे किस प्रकार से हम ए, कम कर सकते हैं, क्योंकि आजकल की भाग दौड़ की जिंदगी में किसी के पास इतना समय नहीं है। मोबाइल है, टीवी है, लैपटॉप है, उसकी स्क्रीन में इतना ज़्यादा लोग मस्त रहते हैं कि उनकी अपनी आंखों का ध्यान ही नहीं रहता है, अपनी आंखों की सुरक्षा ही नहीं कर पाते हैं, क्योंकि खान पान भी सही नहीं, दिन भर काम में लगे रहना है, शाम को खाना खाने का समय नहीं, सुबह घूमने का समय नहीं है। क्योंकि हमारी आंखों में सुबह सुबह अगर घूमते फिरते हैं, हरे घास में घूमते हैं, तो बहुत जो है बहुत आराम लगता है, हमारी आंखों को आराम मिलता है। आप धूप में घूमिए, सुबह सुबह धूप लीजिए सूरज की, कभी एक घंटा तक आप जो है धूप लीजिए। बाकी दिन में धूप नहीं लेना है कि आप लोग दिन में धूप लेने लग जाएं, ऐसा कुछ नहीं है। सुबह सुबह जिस समय सूरज उगता है उस समय ही आपको एक घंटा तक उसकी जो है धूप ले लीजिए, आंखें ताजी हो जाएंगी। हमारे शरीर में, आप लोगों के शरीर में, आप लोगों के शरीर में धूप लगना तो बहुत दूर हो गया, क्यों कोई एसी में बैठा है, कोई कूलर में बैठा है, सूर्य की धूप की रोशनी जो है, सूर्य की रोशनी मिलना ही मुश्किल हो गया। तो इसलिए कुछ ना कुछ ऐसा प्रयोग किया जाए जिससे कि हमारी आंखें सही रहें, सुरक्षित रहें और चश्मा न चढ़े, बुढ़ापा तक हमारी आंखों को किसी प्रकार से तकलीफ न हो। तो आइए आज हम बता रहे हैं कि कुछ हद तक हमारी आंखें इससे सुरक्षित रह सकती हैं। तो आप देख पा रहे होंगे कि मेरे पीछे ये आंवले का पेड़ है, ये देख लीजिए, पहचान लीजिए अच्छी तरीके से, ये आंवले का पेड़ है। तो ये आंवला आपको किसी तरीके से भी आपके पेट में जाना चाहिए, चाहे वो कच्चा आंवला खाइए या पक्का हुआ आंवला खाइए या आंवले की पत्तियां खाइए या आंवले की कैंडी खाइए या कुछ भी किसी तरीके से भी आपका आंवले की चटनी बना करके भी खूब खाते हैं, अचार बना करके भी खूब खाते हैं। तो आंवले का किसी प्रकार से प्रतिदिन आपको सेवन करना है। आप इसकी कच-, इसकी पत्ती ऐसे करिए और आराम से, ये देख पा रहे होंगे ये पत्तियां हैं, ये दिख, देख पा रहे होंगे, आराम से इसको ये मुंह में डाल लीजिए।
आप इस तरीके से भी खा सकते हैं। तो किसी तरीके से भी आपको पेट में पत्तियां लेना है या फल लेना है तो ये आपको बहुत, क्योंकि इसमें विटामिन सी की मात्रा बहुत तेजी में होती है। विटामिन बी और सी की मात्रा बहुत ज्यादा होती है। आप इसका कैसे भी प्रयोग करें, कच्चा खाएं, जैम खाएं, कैंडी खाएं, मुरब्बा खाएं, इससे डायबिटीज का मरीज भी सही हो जाता है। अगर शुगर लेवल किसी का बढ़ा हुआ है तो शुगर का मरीज भी इससे सही हो जाता है। किसी को गैस बन जाती है, पेट में एसिडिटी बन जाती है, तो अगर गैस की समस्या है तो चाहे इसकी पत्तियां खाएं, चाहे चटनी खाएं इसकी, जहां आंवला किसी प्रकार से पेट में ले तो आपकी गैस वगैरह अपच में भी। अगर आपके मुंह में कील मुहासे निकल रहे हैं तो आपके कील मुहासे निकलना बंद हो जाएंगे, चेहरे में एकदम चमक आ जाएगी, बहुत बढ़िया आपके चेहरे में चमक आएगी। बस आंवले का सेवन किसी भी प्रकार से आप रोजाना करें, रोजाना। दूसरा, बालों में इसका प्रयोग आप जो है बालों में भी प्रयोग आप बालों में भी जो है बाल भी आपके बहुत ही सुंदर रहेंगे, क्योंकि इसमें विटामिन बी और सी की मात्रा होने की वजह से बाल भी आपके मुलायम रहेंगे, बाल एकदम घुंघराले। तो बस मैं इतना ही जानकारी देना चाह रहा था। अगर आप इसको प्रतिदिन सेवन करते हैं तो आपकी आंखों की रोशनी तेज होगी, आपकी आंखों से चश्मा हट जाएगा, आंखों में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो इसलिए इसको प्रतिदिन आप किसी रूप में पेट में अपने लीजिए और आंवले का सेवन करिए। और अगर ये मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन ऑन कर लेना कि जिस इस प्रकार की जड़ी बूटी संबंधी वीडियो मैं रोजाना डालता रहता हूं तो सबसे पहले आपको देखने को मिलती रहे। सभी भाई बहनों को नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।